कि है गाइच आई एम बैग विद फर्स्ट मिवाई 11 ब्यूल्ड ऑन के 20 प्रो जियां जो कि हमें प्रवाइड करता है साइमी यू जिसमें आपको क्या कुछ नया देखने को मिल जाता है और कितने ज्यादा इंप्रूम्मेंट हुई है वो साई डिटेल इस वीडियो में आप क्या कि आपको नयो वाले है तो वीडियो का को फोल वाच करना है और आप चैनल पर फर्स्टाइम विजिट करें इस वीडियो को वाच करने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें कि क्योंकि इसी टाइप के मोड अपडेट्स आपको मिलने वाला है इन फ्यूचर तो चलिए आई कर बखते हैं फर्स्ट आपने 20 प्रो देखने को मिल जाता है इन में वह एक वर्जिन आपको मिलता है मिवाई 11 का बाई सावमी यू 9.9.26 बीटा वर्जिन है इंट्वाइट वर्जिन आपको 10 का सपोर्ट मिलता है क्योंकि यह है जितने भी है सब 10 पर आ रहे हैं और इसका ओफिस्यल भी आ चुका है कुछ लोग के लिए तो अभी पॉब्लिक ली रोल डाउट नहीं हुआ है बट कुछ लोगों को मिला था उसका बाक वस बैक ले लिया गया था तो जल्दी मिल जाएगा यहां पर आपको इन्वाटर जो सिक्यूर्टी पैज मिलता है वह है आपको मिलता है टू किनेक्ट करके आप यहां पर चेंज भी कर पाओगे यहां पर आते तो आप देखो के फर्स्ट इंप्रेशन इसकी सेटिंग्स का जो कि काफी दमदार और काफी जाथा कलरफूल आपको देखने को मिल जाता है और हर एक नेम के साथ आप देख पाओगे कुछ जादा ही मिल आउट को जो कि काफी जड़ा मजदार है यहां पर आपको नेट्रॉक वाइलन ब्लोदूत यह साई चीजे से मिलती है इसके सेटिंग कर देखने को नहीं मिलता है वहीं पर मोड के जगहां यहां पर कनेक्टिंग और आपको मिल जाता है कैसे काम करेगा उसका कुछ डेमो क इस प्रोग लेक्ट इंप्रॉब्मेंट के साथ आता है तो फर्स्ट में अगर आप इसके क्लॉक पर जाते हो तो बहुत सारे क्लॉक की आपको यूई देखने को मिल जाते हैं काफी जादा यहां पर अटेच कर दिया गया है हरेक यूई में आपको अलग अलग लियाओ दे तो में अखके जो यहीं ऊज़ करता हूं आप मैनुओल कलर यहां पर कर सकते हो आप यहांपर कर सकते हो और मैसेज करता हूं अपने के 20 प्रो के उपर तो यहां पर को चीज़ आपको नया देखने को मिलेगा बॉर्डर से आपको लाइटनिंग बिलिंग करते हुए नजर आएगी जो भी कलर का आप लाइटनिंग करोगे तो यह आप एम्बेन को ज्यादा है जो डीम है जिसको जैसे में भी आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा तो मैं आगे आपको है जो दिखाई तो किस तरह आपको बिलेंगिंग दिखाई देता है उसका अगर हम आते हैं यहां के नीचे की और यहां पर कुछ वर्ट्स वगरा सेट कर सकते हो जो भी आप अपना लाइन यहां पर लिखना चाहते हो तो यह आप आपको मिल जाएगा आप इसके फॉंड के साइज को मैंटेन कर पाऊगे टेस्ट कितना बोल्ड रखना है वहां मैंटेन कर पा गए और यह चीज़े आप यहां पर कर सकते हो साथ इस पर ऑट मिल जाता है आपको आटो राइट करने का नेक्स चीज़ आपको आती है आइटम की कि यहाँ पर डिस्प्ले आइटम का सीडियूल कितना होना चाहिए और विज ऑन रखना है या पर टाइमिंग सेट करना चाहिए तो कि इतने के बाद यह आफ हो जाए लाइक नाइट में तो नाइट में आपको एक और देखने को मिल जाता है तो अपने पने चौई होता है उसका स्लीप टाइमिंग राइजिग डबल टैब और यह सारे कॉमंवाल आपको शेटिंग्स मिल जाते हैं और यहाँ का मिलक मिलता है नेट सेटिंग का सॉटकट यहां पर पासवर्ड एंड सिक्यूर् और यहां आपके जायर सेटिंग को आप एकसेस कर पाएं लाइक पासवर्ड आपको मिलता है फिंगर्प्रिंट मिलती है फेस उनलोग और ब्रॉसर से अनलोगिंग प्राइवेसी लोकेशन वगेरा एस इमर्जेंसी प्राइवसी और फिर इसके अंदर आपको दो एक्ष्ट् को मिल जाती है ये जो आपको और वाल पर यहां पे ढुश। यह फिंग करता है color saturation आप manage कर सकते हो डिस्प्लेया कैसा रखना है वह आप यहां पर कर पाऊ गया एंटी फिलिक्रिंग पहले भी मिलता है डार्क मूट का एक नया option आ गया है जहां पर आप डार्क मूट करते हो और गलोबल डार्क मूट को आप कर देते हो तो बहुत सारे application जो support नहीं करते हैं उसमें भी डार्क मूट आपको देखने को मिल दाएगा जैसे के आप यहां पर देख सकते हो आपका प्ले स्टोर यह भी जो डार्क मूट पर चला गया है तो काफी अच्छा सा आपको black dark UI हर जगा देखने को मिल दाता है जो कि कि भाई मज़दार सी feeling देता है तो आप अगर इसका यूज करते हो तो काफी जड़ा आपको जो मज़ा आने वाला है इसे यूज करके उसके बाद यहां पर चाहते हो तो यहां पर सेट कर सकते हो कि कब से कभी ऑटो इनेवल हो जाएगा और कभ यह डिसेवल होगा यहां प स्टेटस बार में आपको जो नोटिफिकेशन आइकन एल्टी को फोर्जी स्पीड मीटर के रियल लेवल और यहां पर आपको बैटरी इंडक्टर जिसमें आपको एक एक्स्ट्रा ऑप्शन मिलता है परसेंटेज नेक्स्ट डब बैटरी तो आप इसे इनिवल करते हो तो बैटरी पर्सेंटेज बैटरी ग्राफ के साइड में दिखेगा यहां इंसarea ऑफिक कर सकती हो यहां पर सर्ट्या से इसे कॉम्पाक्ट या डिफॉल कर सकते हो तो मैंने एसे कॉमपैक्ट किया है औरया मैसेद कुछ इस तरह से एक्सपेंड होता है तो कितना भी मैसेज पर कटेगरी दिया गया है काफी जड़ा इंप्रेसिव है और एक फर्स्ट बिल्ड मैंने आपको टेक ओफिस पर दिया था बहुत पहले जो कि चाइना का था नाइट लिए उसमें आपको यह वाल्यूम को कंट्रोल करने में थो दिक्कत आ रही थी बट यहां फिक्स हो गया ह आप काफी अच्छे तरकी से आप कंट्रोल कर पाऊगे और काफी अच्छी है आपको देखने में लगता है इसका ले आउट तो काफी जड़ा इंप्रेसिव मिलता है वीडियो कॉल की प्रफाइल भी आप सेट कर पाऊगे यहां पर इनकमिंग क्लिंग के टाइम पे तो य चार्जिंग अन्माउंट यह सारे कॉमन वाले आपको मिल जाता है नोटिविकेशन के अंदर आते याप नोटिविकेशन सेड मिलता है जहां पर आप मिय या फिर इंडुएट का रख सकते हो आप इम आई वह का रखोगे तो कुछ इस तरह के आपको नोटिविशन देखन तो काफी और चीज आपको मिल जाती है इस MIUI 11 पर होम स्कीन पर आते हैं तो यहां पर पोको लॉंचर को डिफॉल्ट नहीं दिया गया है क्योंकि एक यू रूम है तो जब आएगा स्टेवल व्यूर्ट उसमें आपको पोको लॉंचर डिफॉल्ट डेखने को मिल जाएगा तो यहां पर वह इस सारे आपको मिल जाते हैं ऐसका दूंगा में आपको तीन तीम मिल जाते हैं यहां पर गड़िफॉल्ट लेकिन इसका छो खुद नहीं का च्ड़त है के 20 का ओ जैकर मिल जाता है काफी चाया। है कि प्रफेक्ट यूज करूंगा तो यह आप देखे कर नाइट डिडिस्प्ले पे एक राइट नजर आए कि जो की काफी है जो डेखने में अच्छा सा लगता है तो काफी मजदार से लाइटनिंग Gulf Одесс करता है कैमेरे का यूज करते तो मिलता है यहां पर करने वाले और वहां पर लाइडिंग की प्रॉब्लम है आपको पावर्वेंग को मिलेगा बैटली के अंदर और कुछ अप्लिकेशन यह देखने को मिलेंगे जिसे आप एक्सेस कर पाओगे ताके बैटी जाला से वो फिर विया पुछ एक्सेस करना चा देखने को मिल जाता है इस तरीके से और यहां पे डण कर दोगे तो आपको अक्सेस कर दो कर दो देखने को मिलता है LIKE OUALTRA SAVING और यहां पे इसकी डेटeIl मिल जाते है ग्राप के रूप में जो कर आपको रैंकिंग और डेटेटियल साथ याद Automatic Task Manager मिलता है जहां सा आप बहुत सारे एक्षन कर सकते हो Auto Timing के नुशार ताकि आपको फोन को उठा के एक्षन देना ना परे यह Auto Timing के नुशार काम कर दे जैसे आपका Aeroplane Mode, Silent, GPS, Mobile Data, Wireland, Sync वगरा इतने सारे Option आपको मिल जाते हैं तो यह Auto Set कर सकते हो बहुत इंपोर्टन फीचर से जो कि हमें MIUI 10 में काफ़ी पहला यह मिला था बाके दर डिवास के लिए फिर हटा दिये गये था तो क्या पता आप हमें MIUI 11 में Stable Build में देखने को मि के से तो आपको अंदर स्रेटिंग जो देखने को मिलते हैं चली मैं आपको भी दिखा देता हूं जहां पर आपको मिलता है Apps Hide का आप डैकली यहां से Apps Hide को सेलेक्ट कर सकते हो और उन्हें हाइड कर पाग अपने Home Screen के लिए और यहां पर आपको सजेशन भी देता है उसे कैस अट्रेक्टिव है जो दिखाई देता है मैनेज़ के अंधर आपको अनस्टोल डिएवल एप्स और परमिशन देखनी को मिलता है जिसके बी कलर बिल्कुल ही चींज कर दिया गया है तो काफी जादा ध्यान दिया गया इस Mi-Wai 11 पे तो काफी जादा कलरफुल है जो इसे ब बहुत सारे लेंगईस यहां पर इस दिखने को मिल जाता है है और सा सबस्सक्राइब के यहां पर ऊक्सेस कर पाओगे रोगे काफी बात है डिक आपको और नाइट लाइट नोटिफिकेशन आपको सेम सिंगल कलर मिलता है वन हेंडेट मूर भी मिलता है एससबिलिटी के अंदर आपको जो यहां पर मिलता है स्विच टू स्पिकर आटोमेटिक यानि आप जब भी कॉल करोगे और अपने फोन को अपने यह से अलग ले जाते हो तो आटो स्पिकर मूट पर चला जाएगा लेकिन उसके लिए आपको टालक बैक यूज करना होगा यहां पर साब सब लिखा गया कि जब आपका टालक बैक एक्टिव रहेगा तभी यह फिचर्स काम करेगा अधरवाज काम नहीं करेगा तो ऐसे नॉर्माली किसी किसी विजर को ज्यादा प्रसानी आ सकती है इसलिए उसे टालक बैक पर सेट किया गया है डिजिटल वेलविंग यहनी स्क्रीन ओन टाइमिंग जाएगा जल्दी उसकार यहां पर आता है तो यहां पर कलर फुल आइकन मिल जाते हैं जिसमें माई लैब मिलता है माई का जो कि सिर्फ चाइना यूजर्स के लिए अवेलवल है सेकेंड स्पेस यहां पर फॉन के अंदर एक नए आप्सों आट किया गया है लिप टू ओप यहां पर जो भी साउंड आपको देखने को यहां पर मिल जाता है तो इसमें अभी इंप्रूमेंट की जरूरत है तो गेम टरो में अभी जो गेम टरो का आपको बूस्टर दिखाई देता था साउंड के साथ वह भी दिखाई नहीं दे रहा है और साफिया यहांपको मिल जाता है कि क्रिपभलाई तो किट्रूपलाई का पहले आपको अलग दिखाई देता था यहां पर जो फोन का एक डेमु है यह थ्वासाथ चेंज कर दिया गया है और किक रिप्लाई का प्हल जाते हैं तिहां आपको होम इस्किन का बैक अप डेट सांड फाइंड आप यह सारे उपर मिल जाता है सिंक यहां पर हलका बोल्ट सा किया गया है नीचे आपको फ्रिक्वेंसी प्रहाइब्स और क्यूप सिंक का ओप्सन दिखने को मिलता है क्यूप सिंक यानि जब आप पॉ तो काफी इंपोर्टेंट फीचर्स आपको मिलता है फ्रिक्वेंसी प्रहाइब्स में आप जब भी कोई सॉटकॉट यहां पर एटैच करते हो तो पहले क्या होता था कि जब भी आप डिलीट कर देते हो एकाउंट को रिसेट कर देते हो तो आपको सारे सॉटकुट चले ज जलता होगे तो यहां पर घ्र है आपको मैंने दिखाया था तो यहां पर इसे भी एक्सेस कर पायोंगे काई सारे ऑपशन यहां पर दिये गए इहा कुछ प्रॉल्म आती है और diadgee आपके जो दे सकते हो कि यह प्रोडम है हमें फेड़ बैक की जरूरत है तो यह काफी इंपोर्टेंट चीज आपको मिल जाती है अब आते होम स्क्रीन पे यहां इसके डाइलर पर जाते हैं तो डाइलर आप देखते हैं तो आसा राउंड किया गया है यहां पर कॉर्णर पर और कॉलिंग का स्क्रीन बिल्कुली अलग कर दिया गया है और जो सेकेंड यहां पर चलता है काफी जाजा लार्ज देखने को मिलता है और साथ यहां पर वीडियो कॉल भी कर सकते हो कोई भी दिक्कत नहीं आती है मैसेंजिंग भी कुछ एक्सपेंड किये गये टेक्स्ट लगाइब देख सेकते हों काफी अलग साथ यॉज देखनी को मिलता है contact भी आपको से मिलता है कुछ खाज चेंजिंग नहीं मिलती है एक यहां पर सॉट वीडियो पर आपको कुछ तीन नहीं अप्ट देखने को मिलते हैं यह तो पहले आपको मिल जाता था बट यहां पर रेगुलर के अंदर आते हो ता आपको यहां मिलता है सूपर स्लो का उप्शन, स्लो का उप्शन, रेगुलर का उप्शन, फास्ट का और सूपर फास्ट का तो इन चार-पांच फीचर्स का यूज करते हैं आप स्लो मोसन की वीडियो रिकॉर्ड कर पा गए जो काफी इंपोर्टेंट है अगर आप टिक टोक बगड़ा जादा उसकार वीडियो पर आते हैं और यहां पर ट्रिपल लाइन पर हम जाते हैं तो यहां पर आपको क्वालेटी चेंज करने का उप्शन देखने को मिल जाता है यहां पर टैप करके सिंगल टैप में क्वालेटी वीडियो के फ्रेम डेट को चेंज कर सकते हो लाइक 4K, 30AP, 7K और इसे करके आपको मिल जाता हैं यहां पर आप्शन, फोटोज में अगर हम यहां पर आते हैं तो आपको यहां पर ग्रीट का उप्शन यहां पर दिया गया जबकि पहले हमें इंटरनल सेटिंग में मिलता था बट आप यहां इसे इनेबल कर पाऊगे, साथ स्याद यहां पर कैमरा का फ्रेम भी यहां पर चेंज कर सकते हो तो यह भी चीज़ आपको यहां पर देखने को मिल जाती है आप फुल स्क्रीन भी हो भी आप इनेवल कर पाओगे कुछ इस तरीके का तो काफी अच्छा मिल जाता है 48 भी आपको यहां मिलता है लेकिन 48 से जब भी हम अशनले को रहे हैं तो काफी अच्छी का रहां है यहां पर आपको जो करने करने वाला है तो कलेंड़ को एक्सपेंडर करने वाला मिल जाता है नया फिच्चस जहां पर आपको सारे जो भी सैटेवल है सब कुछ यहां पर सो कर देगा तो काफी अच्छा हो गया है केलेंडर पहले के मुकाबले तो सारे फेस्टिवल आपको वन टाइम में देखने को मिल जाता है अगर हम आते हैं गैलरी कूपर तो गैलरी में कुछ खास चिंजिंग आपको देखने को नहीं मिलता है म्यूजिक प्लेयर के और आते हैं तो म्यूजिक प्लेयर आपको यहां पर देखने को मिलती है तो ज्यादा आपको चेंज में देखने को नहीं मिलता है पर छोटा मोटा है जो चेंज देखने को दिखाई दियता है तो यहां पर आपको कुछ चीज देखने को मिल जाते है वह वीडियो मूजिक फेवरेट मोर टेलिग्राम और इंस्टाग्राम के भी सौटकर देखने को मिल जाते हैं और हम वेडर के उड़ाते हैं तो वेडर भी मुई 11 के साथ है जो काफी ज़्यादा इन्हेंस हो गया है और इसे अगर आप लोकेशन को सेट कर देते हो तो यहां पर अप्सन देखने को मिलता है खुछ से लोकेट करने का या फिर आप कोई भी लोकेशन सो कर रहा है सेलेशन में सेलेक्ट कर सकते हो और इसका भी काफी ज़्यादा इंप्रूवड हुआ है जो कि काफी मज़दार लोकिंग के साथ आता है अगर हम इसके अंटूटू के स्कोर के उपर जाएं तो भाई अंटूटू का स्कोर् काफी अचा आपको या पर दिखने को मिल जाता है तो यहाप अन्टूटू का देख आओगे चोðकह देखने को मिल जाता है जो की काफी जयादा बेटर रोकर अप्धोर को यहों इनेवीता है усका रिकरना मीन आपकर अब य जाती है NFC का option है बट इंडिया वाले के 20 प्रो में NFC का features हमें नहीं मिलता है तो हमारे लिए किसी काम करने है अगर आपका global है इन नाइन टी प्रो वाला है फोन तो आपको NFC का features मिल जाता है यहां पर step counter में आपको इस तरह से expand हो जाता है जहां पर चेक कर पाऊगे है month और week तक का है जो details बाकि वही ओल्ड वाले आपको features यहां पर देखने को मिल जाता है कि सब्सक्राइब कर देखने को मिल जाता है तो हर एक चीज में यहां पर changing आपको देखने को मिल जाती है जो कि काफी अच्छी बात है और साथ यहां पर वोल्टी का आइकन भी मिलता है तो आप वीडियो को अच्छे तरीके से कर सकते हो जब भी आप इसे lock करके unlock करते हो तो आपको अलग एनिमेशन देखने को मिल जाता है जो काफी beautiful बनाता है इस अब दिखाई दे देता है और रहे बाद इसके गेम बूस्टर के जो कि सेटिंग में आपको दिखाया थे काम नहीं कर रहा है बर सेटिंग से डाइट मां सेटिंग उपन हो लेकिन जो इसका shortcut बनता है आप यह होम इसकिन पर गेम बूस्टर का तो आप इसे on कर तो आपको गेम बूस्टर का युवाई देहने को मिल जाता है जिसका हमें इंतजार था तो कभी कोई जब भी आपका नेट स्लो रहेगा तो यह धीर धीर जो सो होता है यहां पर कुछ इस तरीके से और जो पपाप को रूप में दिखावाता है स्लाइड बैक बगरा वो काफी ज़्य देते हैं और यहां पर ब्लैक इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि अभी नेट काफी जड़ा है जो स्लो है जिसीयों से ऐसी प्रॉलम आ रही है और जब हम रिसेंट को ओपन करेंगे तो काफी अच्छा सा इनिमेशन आपको देने को मिलता है जो कि फूल इनिमेटेट किया गया है और फूल इंप्रोड किया गया है तो आब ऐरम यह यह वीडियो करना चाह Papi लंबे वीडियो हुए कि मैने 50 i5 तो मैं आपको यह वीडियो पसंद आए होगी तो आप ने अवी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूद करें और चानल पे नहें तो आप स्पिसले कर तब तक लिए, बाई बाई